क्या मूवी बनाया Mohit suri ने। लो एक्सपेक्टेशंस के साथ गया था, लेकिन movie took me with surprise. I don't know why so much hate for this movie, क्योंकि बॉलीवुड फिल्म है। मैं ek villain फर्स्ट पार्ट भूल गया, थिएटर में इतनी इंटरेस्टिंग लगी मुझे ek villain returns. Disha Patani को सब ट्रोल कर रहे हैं, ऐसी क्या दुश्मनी है। मुझे तो सबकी एक्टिंग ठीक लगी।
कैसा लगा मेरा मजाक?
आप लोगों को सच लगा क्या? मैं तो मजाक कर रहा था। मूवी में पोटेंशियल था, अच्छी मूवी बन सकती थी, लेकिन क्रिंजी डायलॉग्स और बकवास गानों के वजह से मूवी मार खा गई। Hello guys, welcome to Nazre Royal. Love story जो है मूवी में वो अच्छे तरीके से दिखा सकते थे। Instead they ended up showing lust and attraction as love in this. Love story जब चल रही थी तब लगा उठ के चला जाऊँ, सह नहीं पा रहा था ऐसे फालतू के डायलॉग्स एंड रोमांस। लेकिन मूवी जब असल में स्टार्ट हुई तब इंटरेस्टिंग लगा and surprisingly Arjun Kapoor played his part well, while others did same what they always do. Disha Patani वही कर रही थी जो हर मूवी में करती है। She is showpiece of display in entire movie. John Abraham के लिए तो कोई भी मूवीज में कोई भी डिफरेंस नहीं है, उनके लिए तो हर एक मूवी फोर्स और सत्यमेव जयते 2 है। Tara Sutaria नीड्स इंप्रूवमेंट। दोनों हीरोइंस को एक्टिंग क्लासेस ज्वाइन करनी चाहिए। इनको एक ही एक्सप्रेशन आता है, स्माइल करके डायलॉग्स बोलना या मेरी एक्सप्रेशंस छुट्टी पर गए वाला फेस रखना। एटलीस्ट एंग्री एक्सप्रेशंस तो ठीक से दो यार, लगे तो सही कि गुस्से में हो। Learn from John Abraham, he is Hulk without green. Arjun Kapoor के फैंस खुश हो सकते हैं, ही डिड गुड। मैं बेकार में हेट नहीं फैलाता, सच बोल रहा हूँ। एक्टर को कैरेक्टर सूट हुआ, ऐसा लग नहीं रहा था कि he is trying to act the character, it look like actor is that character. Director of the movie try to make scenes जिसमें शायद उन्होंने एक्सपेक्ट किया कि ऑडियंस एक्साइटमेंट में चिल्लाएगी। जब john abraham और arjun kapoor आमने सामने आते हैं अगेंस्ट ईच अदर, पोटेंशियल तो था लेकिन दोनों एक्टर्स के लिए हाइप ही नहीं होता, ऑडियंस घंटा चिल्लाएगी। ऑडियंस तब चिल्लाई जब ritesh deshmukh का कैमियो आया। मूवी जब स्टार्ट हुआ it was serious, for that moment I felt वाह this is good. But when the movie went into flashback to show कि what happened and how it all began with a love story and songs, it just got bad. I think Mohit suri was not confident about this movie. उन्होंने just bold scenes डालकर ऑडियंस को खींचने की कोशिश की है, which worked. Yes, सारे कपल्स आए थे अलग-अलग एज ग्रुप के, सीट्स देखा मैंने, एक लड़का साइड में एक लड़की, एक लड़का साइड में एक लड़की, पूरा थिएटर लड़का लड़की से भरी थी। थैंकफुली कोई फैमिली वाले नहीं आए। IMDb reviews पढ़ा मैंने, the people were criticising the bold scenes of the movie, लेकिन थिएटर में मैंने देखा थिएटर तो भरा हुआ था, सारे लोग आए थे देखने के लिए मूवी, ऑल द कपल्स। बाद में यही लोग घर जाकर IMDb में रेटिंग देते हैं कि बॉलीवुड बिगड़ गया, फालतू मूवीज़ बना रहे, बहुत सारे एडल्ट सीन्स थे। तो शर्म करो, अगर आप लोगों को ठरकी सीन्स देखना है तो जाओ जाकर देखो, लेकिन डिसअपॉइंट होने का नाटक मत करो। The more you see this kind of scenes, this kind of movies, the more they will make. उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि critics क्या बोल रही है, जनता क्या बोल रही है, फ़र्क उनको पैसों से पड़ता है।
जब तक पैसे आ रहे हैं तब तक ठीक है, they will go on making such movies. ऐसी मूवीज देखकर हम उन्हें इंकरेज कर रहे हैं, लव के नाम पर लस्ट दिखा रहे हैं। Until we don't stop watching this they won't stop making this. Negative reviews देने से वो लोग मूवीज़ बनाना स्टॉप नहीं करेंगे, लोग देखना बंद करेंगे तो ये मूवीज़ बनाना बंद करेंगे। We demand good movies but we don't watch them in theatre. कितने लोगों ने संदीप और पिंकी फरार देखा? arjun kapoor का ही मूवी है। It was really good but nobody watched, glamour नहीं था ना इसलिए। टाइगर श्रॉफ की हर एक मूवी शिट है, सब आईएमडीबी पर आकर गालियाँ देते हैं, बट जब थिएटर में रिलीज होता है तो बॉक्स ऑफिस पे लाइन लग जाती है। Let's not go into how bad Bollywood is. ek villain returns के बारे में ही बात करेंगे। ek villain returns की सिनेमाटोग्राफी अच्छी है एंड हाँ मूवी इंटरेस्टिंग है जब we get to see some serial killer stuff. पर जब रोमांस और गाने आते हैं तब लगता है उठ के चला जाओ। फैमिली ऑडियंस के लिए तो नहीं है ये मूवी, और जो particularly crime, serial killer, suspense type की मूवीज़ पसंद करते हैं तो you will get bored with romance in this movie. I am a dark movie lover but ek villain returns was a torture just because of its songs, love story and yeah some very cringy dialogues too. Couples देख सकते हैं ये मूवी, उनको पसंद आएगी। बट अगर कपल सोच रहे हैं कि क्या किलर विलर दिखा रहे हो, हमें तो सिर्फ गुल्लू गुल्लू देखना है, तो यू विल गेट डिसअपॉइंटेड। लेकिन आप लोगों को अगर गुल्लू गुल्लू के साथ डिशुम डिशुम भी देखना है तो जाकर देख सकते हो। अगर मूवीज में ये लोग ये सीन्स कट कर दे जिसमें क्रिंजी डायलॉग्स है और ये सब फालतू के चीज़ें हैं, तो ये मूवी सच में अच्छी बन सकती है। tara sutaria एंड disha patani ने इस मूवी को ज़मीन में गाड़ दिया। john abraham तो फिर भी ठीक है, at least he knows how to shout and become Hulk without being green. arjun kapoor played well just because इस मूवी की लव स्टोरी ठीक नहीं थी और फालतू के डायलॉग्स थे और फालतू के सीन्स थे, ये मूवी डूब गई। I rate this movie 2 out of 5। First star for serial killer mystery stuff, कौन विलन है कौन विलन नहीं है, suspense is good, it worked. Second star अच्छी एंडिंग के लिए और ritesh deshmukh के कैमियो के लिए। Ending was really good, it took with all surprise. Really अगर मूवी में गाने चेंज करवा देते, थोड़े एक्टर्स को डिफरेंट लेते और लव स्टोरी नहीं दिखाते, इतनी बकवास डायलॉग्स भी नहीं होती, तो ये मूवी अच्छी काम कर जाती। But still couples will like this movie, it will be a delight for you and family members you go for Vikrant Rona, you like that. Thanks for watching my video guys, I hope you like my video. Please subscribe to the channel and please make a comment if you want review of any other stuff.